हेलो दोस्तों, आज हम लोग जो है अनुच्छेद 19 के जितने भी सब क्लॉज हैं उसको बहुत ही आसान तरीके से याद करेंगे, क्योंकि दोस्तों अनुच्छेद 19 का जो ये सब क्लॉज है पूरे पॉलिटी के सेक्शन में सबसे कठिन और सबसे कंफ्यूजिंग टॉपिक्स में से एक आता है। तो दोस्तों ये खुद कह रहा है कि हमको याद करो, और वो कैसे कह रहा है हम आपको बताते हैं। तो दोस्तों जो अनुच्छेद उन्नीस वन ए है, ए दोस्तों ए से शुरू होता है और ए से दोस्तों होता है अभिव्यक्ति। तो क्या है होता है ए से अभिव्यक्ति, तो ए से क्या हो गया अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, और क्या होता है वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। तो कितना आसान है याद करना, ए से अभिव्यक्ति, ए ए हो गया, ठीक। अच्छा दोस्तों अब बी से क्या होता है, उन्नीस वन बी में होता है बिना शस्त्र के सम्मेलन करने की स्वतंत्रता। ये भी है कि नहीं आसान। तो बी से बिना शस्त्र के सम्मेलन करने की स्वतंत्रता, ए से अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता और बी से बिना शस्त्र के सम्मेलन करने की स्वतंत्रता, है ना आसान, खुद कह रहा है हमको याद करो। अनुच्छेद उन्नीस वन का सी क्या कहता है, संगम संघ व सहकारी समितियां स्थापित करने की स्वतंत्रता। तो सी से देखिए कितना आसान है, हिसिंग साउंड आ रहा है, संगम संघ व सहकारी समिति स्थापित करने की स्वतंत्रता, है कि नहीं। तो क्या कह रहा है सी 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 मतलब संगम संघ और सहकारी समितियां स्थापित करने की स्वतंत्रता। तो सी से एकदम हिसिंग साउंड आ गया, ए से अभिव्यक्ति, बी से बिना शस्त्र के सम्मेलन करने की स्वतंत्रता, सी से संगम या सहकारी संघ बनाने की स्वतंत्रता, और डी से, डी से हमने याद कर लिया देहरादून। डी से क्या हो गया दोस्तों, देहरादून मतलब घूमने फिरने की स्वतंत्रता। तो देहरादून मसूरी घूमने फिरने की बहुत अच्छी जगह है। तो डी से हमने क्या याद कर लिया, देहरादून घूमने फिरने की स्वतंत्रता। और ई दोस्तों, ई से क्या हो गया, निवास करने की स्वतंत्रता। ई से क्या हो गया, निवास करने की स्वतंत्रता। इसके बाद एफ आ जाता है, हम लोग जानते हैं एफ फुर्र हो गया। फुर्र क्या हो गया, संपत्ति का अधिकार। संपत्ति के अधिकार को हटा दिया गया था चौवालीसवें संविधान संशोधन अनुच्छेद तीन सौ का में शामिल कर दिया गया। तो एफ फुर्र हो गया, फुर्र क्या कर दिया, संपत्ति का अधिकार। ठीक दोस्तों, अब आ जाता है जी उन्नीस वन जी। जी से क्या हो गया, जी से जीविका की स्वतंत्रता। जीविका यहाँ कोई लड़की नहीं है, आजीविका की स्वतंत्रता, मतलब जी से जी शुरू हो रहा है और जी से जीविका शुरू हो रहा है, ठीक है। तो जीविका, वृत्त, कारोबार, व्यापार करने की स्वतंत्रता। तो दोस्तों कितने आसान तरीके से पूरे अनुच्छेद उन्नीस के सब क्लास याद हो गए। और ए में अभिव्यक्ति, बी में बिना शस्त्र के सम्मेलन, सी से संगम संघ सहकारी समितियां स्थापित करने की स्वतंत्रता, डी से घूमने फिरने देहरादून की स्वतंत्रता, ई निवास की स्वतंत्रता, एफ फुर्र हो गया संपत्ति का अधिकार, जी जीविका हो गया, है कि नहीं। तो दोस्तों ऐसे ही अनुच्छेद उनतालीस ए बी सी डी है, वो भी सब बहुत अच्छे तरीके से बताएंगे। पूरी जीएस आपके टिप्स और आपके lips पर होगी दोस्तों। इसी तरीके से बहुत रोचक तरीके से आपको पूरी जीएस हम आपको याद करा देंगे। तो दोस्तों चैनल से जुड़ने के लिए आप G.S WALE BHAIYA चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले सेशन में कुछ नए टॉपिक के साथ। जय हिंद, जय भारत।